नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, बलगम या कफ की समस्या के लिए आसान घरेलू उपाय आज हम आप सभी को बता रहे हैं। बलगम बनना बेहद परेशान और असहज करने वाला होता है, साथ ही इससे जल्दी छुटकारा पाना भी इतना सहज नहीं होता है। लेकिन कुछ एक घरेलू आसान उपाय ऐसे हैं जिन्हें अपना करके आप इन सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। क्योंकि अब सर्दियों के मौसम आ रहे हैं, इस मौसम में ज़्यादा बलगम बनते हैं क्योंकि आपको जुकाम होने के चांसेज ज़्यादा होते हैं इस मौसम में। बलगम या कफ की समस्या के लिए क्या करें, आइए जानते हैं। सबसे पहले तो अदरक और शहद का प्रयोग। आयुर्वेद में अदरक को एक बेहतरीन औषधि माना गया है। इसमें बहुत से रोगों से लड़ने की अद्भुत क्षमता होती है। इसके सेवन से सर्दी और खांसी में तो फायदा होता ही है, साथ ही यह सांसों की अनेक समस्याओं में भी फायदेमंद होती है। 100 ग्राम अदरक को कूटकर इसमें दो से तीन चम्मच शहद मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को दिन में दो से तीन बार चाट लें, आपको लाभ होगा, बलगम बाहर निकल जाएगा। इसके बाद अगला प्रयोग है प्याज और नींबू का प्रयोग। एक प्याज के रस में एक नींबू के रस को मिलाकर इसे एक कप पानी में दो से तीन मिनट तक उबाल लें। चूल्हे से उतारकर इसमें एक चम्मच शहद मिला लें और इसका सेवन दिन में तीन बार करें, बलगम की समस्या खत्म हो जाएगी। इसके बाद है सफ़ेद मिर्च और शहद का प्रयोग। आधी चम्मच सफ़ेद काली मिर्च को पीसकर इसमें एक चम्मच शहद मिला लें। इसे 10 से 15 मिनट के लिए माइक्रोवेव करें और इसे चाट लें। जब तक बलगम से पूरी तरह छुटकारा न मिल जाए तब तक दिन में दो से तीन बार इसका प्रयोग रोजाना करते रहें, आपको बलगम से छुटकारा मिल जाएगा। इसके बाद है सौंठ, पीपल और काली मिर्च का प्रयोग। सौंठ, पीपल और काली मिर्च सभी को बराबर मात्रा में मिलाकर चूर्ण बना लें। इससे किसी भी तरह का बलगम ठीक हो जाता है। हो सके तो गर्म पानी ही पिएं, चिकनाई का प्रयोग ना करें उस वक्त। इसके बाद नमक का प्रयोग। नमक बलगम को पिघलाने और शरीर से बाहर निकालने के लिए बहुत ही तेज़ी से प्रेरित करता है। यह बलगम के लिए बेहद कारगर चीज़ है। एक गिलास गुनगुने पानी में आधा छोटा चम्मच नमक मिलाकर इसे पी जाएं, बलगम खुद ब खुद बाहर आ जाएगा। इसके अलावा चाय में नमक का प्रयोग भी बलगम में फायदेमंद होता है। 20 ग्राम त्रिकुट, 20 ग्राम श्वासारी, 5 ग्राम अभ्रक भस्म, 5 ग्राम प्रावल पिष्टी और 10 ग्राम अमृतसर, 2 से 3 ग्राम स्वर्ण बसंत मालती, इन सभी को मिलाकर रख लें और सुबह नाश्ते से पहले और शाम को खाना खाने से एक या आधा घंटा पहले शहद के साथ मिलाकर चाट लें। कितना भी पुराना और गंभीर से गंभीर बलगम जमा हुआ हो, ख़त्म हो जाता है। हालांकि किसी भी दवाई के प्रयोग से पहले एक डॉक्टर से अपने स्वास्थ्य के बारे में सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल हम जो औषधियाँ आपको बता रहे हैं, इनमें से कुछ एक ऐसी भी होती हैं कि किसी किसी बीमारी में वर्जित होती हैं और उन बीमारियों के दौरान आपने उनका प्रयोग कर लिया तो ये बीमारी तो ठीक होगी लेकिन दूसरी बीमारी को वो बढ़ावा दे देगी। इसलिए हमें हमें पता नहीं होता है कि हमारे शरीर में कौन सी कमी अभी चल रही है, इसलिए वैद्यों की सलाह से लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर होता है। और अगर आप स्वस्थ हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है बॉडी में, तब तो आप इन औषधियों का प्रयोग बेहिचक कर सकते हैं, आपके लिए फ़ायदेमंद होगी ये। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।